तो वीडियो के स्टार्टिंग पे हमें दिखाया था कि एविल हेवन को जो हंसते हुए कह रहे थे कि बहुत अच्छे बहुत अच्छे, मैं तुम्हारे इसको पूरा करूंगा। उसके बाद हमें दिखाया जाए कि एविल हेवन को जो यारन को अपना पावर देने लगता है। उसके बाद हम यारन को देखते हैं जो एक साथ इतना सारा पावर लेने के बाद वो थोड़ा दर्द महसूस करने लगता है और वो चिल्ला रहा होता है। सामने का यह नज़ारा देखने के बाद हमें स्पीड लेडी सियाजी को दिखाया जाता है जो एविल हेवन को रोकने जाता है और फिर वो कह रहा है कि तुम वहीं पे रुक जाओ, तुम असली हेवन नहीं हो। पर हम देखते हैं एविल हेवन अपना टेंटिकल स्पीड लेडी सियाजी के पेट पे घुसा देता है और फिर वो कह रहा था कि हेवनली सोल कॉन्ट्रैक्ट सेरेमनी शुरू होने वाला है, तुम्हारे जैसा चिट्ठी यहीं से दूर हटो। तभी हमें दिखाया जाता है कि एविल हेवन के अटैक की वजह से सियाजी के सिर पे एक लाल रस्सी रहता है जो टूट जाता है। ये देखने के बाद सियाजी मनी मन में कह रहा था कि याहन और मेरे बीच में जो सोल लाइन था वो टूट गया। उसके बाद ही हमें सियाजी को दिखाया था जो जमीन पे गिरने लगता है और फिर वो मनी मन में कह रहा था कि क्या क्या मैं अब मरने वाला हूँ। वहीं पे दूसरी तरफ हम देखते हैं कि यार्न को जो एविल हेवन का पावर लेने के लिए तैयार हो गया होता है और वहीं पे एविल हेवन यार्न को कह रहा था कि क्या तुम हेवन के साथ सोल कॉन्ट्रैक्ट करना चाहते हो, और वहीं पे यार्न कह रहा था कि हाँ मैं करना चाहता हूँ। उसके बाद ही हमें दिखाया था कि एविल हेवन को जो अपना पावर यार्न के सर पे भेज रहा होता है और फिर वो एक स्पेल कास्ट कर रहा होता है, God is the lord and man is the servant. आज मैं हेवन का पावर यूज करके मैं तुम्हें चूजन वन का स्टेटस देता हूँ। वहीं पे दूसरी तरफ हमें स्पिरिट लेडी सियाजी को दिखाया जाता है जो यार्न को देख के रोने लगता है और फिर वो मनी मन में कह रहा था कि तो यार्न ने फाइनली हेवन के पावर को एक्सेप्ट कर लिया। क्या उसके दिल में मेरे लिए कोई भी जगह नहीं था? क्या वो मुझे सिर्फ यूज करना चाहता था? शायद ऐसा हो सकता है कि अब मैं उसके लिए कोई भी यूजफुल नहीं हूँ, इसलिए मुझे दूर फेंक दिया है। वहीं पर मैं एविल हेवन को दिखाया था जो कह रहा था कि कॉन्ट्रैक्ट सक्सेसफुल। फिर हमें दिखाया था कि यार्न को जो अपना लाल आंख चमक रहा होता है और फिर वो हंसते हुए कह रहा था कि तो मैं अब चूजन हुआ हूँ। फिर यार्न चिल्लाते हुए कह रहा था कि तो ये है पावर, मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, एक सेकंड के अंदर मैं नेसर सोल स्टेज पे पहुंच चुका हूँ। और फिर हमें बताया था कि यार्न का current cultivation level nascent soul stage के एकदम पीक पर है। उसके बाद हमें यार्न को दिखाया था जो स्पिरिट लेडी सियाजी की तरफ देखता है और फिर वो कह रहा था कि ब्लड क्वीन तुम अभी भी बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो। वहीं पर हम स्पिरिट लेडी सियाजी को देखते हैं जो रोते हुए कह रहा था कि तुम तुम्हारे ओरिजिनल इंटेंशन को धोखा दे दिए हो, तुम हमेशा कहते आए हो कि तुम खुद स्ट्रांग बनोगे, पर तुमने एविल हेवन के पावर को एक्सेप्ट करके खुद के इंटेंशन को धोखा दे चुके हो। यार्न कह रहा था कि मैंने कड़ी मेहनत किया है पर रिटर्न के तौर पर मुझे क्या मिला है, उसके बाद भी जियांग मुझे बार बार हरा चुका है। ये स्टूपिड एफर्ट मुझे कोई भी सक्सेस नहीं दिला सकता, इसलिए मेरे पास कोई चॉइस नहीं था, ये हेवन का पावर मुझे एक्सेप्ट करना पड़ा। यार्न की ये बातें सुनने के बाद हमें स्पीड लेडी सियाजी को दिखाया था जो कोई भी शब्द नहीं कह पाता है और वो शौक हो गया होता है। फिर हमें एविल हेवन को दिखाया था जो यार्न को कह रहा था कि असल में मैं यार्न को बहुत ही ज़्यादा अप्रिशिएट करता हूँ, अब फ्यूचर में मेरे मदद के बाद बहुत सारे ब्रेक थ्रू करने वाले हो, उसके बाद तुम इमॉर्टल वर्ल्ड को रूल कर सकते हो। और वह भी यार्न कह रहा था कि आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तभी अचानक से एविल हेवन कह रहा होता है कि मैंने जियांग को अभी सेंस किया है, वो अभी तीस माइल दूर ब्लैक मार्केट पे है, उसके पास जाओ और अपने खुद के हाथों से उसे मार दो। उसके बाद हम यार्न को दिखाते हैं जो वहां से जाने लगता है और फिर वो कह रहा था कि ये तो बहुत अच्छी बात है, आज मैं जियांग को हजारों में बांट दूंगा। और वहीं पे हमें स्पीड लेडी सियाजी को दिखाया था जो जमीन पे पड़ा रहता है और वो अचानक से अपना एक स्पेल कास्ट करता है और फिर वो मनी मन में कह रहा था कि मुझे जितना जल्दी हो सके ब्लैक मार्केट पे पहुंचना होगा और जियांग को सावधान करवाना होगा। अब मेरे पास कोई रास्ता नहीं है, मेरा बचा हुआ सोल पावर को यूज करके टेलीपोर्टेशन डोर को ओपन करना है। सीन शिफ्ट होता है, हमें ब्लैक मार्केट के अदर साइड को दिखाते हैं। वहीं पे हमें दिखाते हैं कि हिप्पो को जो घायल हो गया होता है थोड़ा, और फिर वो कह रहे थे कि सच में मानना पड़ेगा जियांग थोड़ा कैपेबल है मेरे साथ फाइट करने के लिए। तभी अचानक हमें दिखाया था कि जियांग के सिस्टम से डिंग करते हुए नोटिफिकेशन आता है, होस्ट ने ब्लैक मार्केट के रूलर को हरा दिया है, जिसकी वजह से ये मिशन कंप्लीट हो चुका है और आपको रिवॉर्ड के तौर पे हेवन ऑफ हंट रिवॉर्ड मिलता है। और सिस्टम का ये नोटिफिकेशन देखने के बाद जियांग मनी मन में कह रहा होता है कि चलो ये सिस्टम का जो मिशन है स्मूथली कंप्लीट हो चुका है। तभी अचानक से हमें दिखा जाता है कि पोर्टल ओपन करते हुए जियांग के सामने स्पिरिट लेडी सियाजी आ जाता है और ये देखने के बाद जियांग तो थोड़ा शॉक हो जाता है। सियाजी को दिखाया जाता है जो टोटली घायल रहता है और फिर वो अपनी कांपती आवाज में कह रहा था कि ऐसा लगता है कि मेरा इंटेंशन अच्छा था इसलिए मुझे तुम्हारे पास टेलीपोर्ट कर दिया। स्पिरिट लेडी की ये बातें सुनने के बाद जियांग चौंकते हुए कह रहा था कि तुम ब्लड लेडी हो ना जो याहन के साथ रहते हो। स्पिरिट लेडी कह रहा था कि याहन पागल हो चुका है, वो एविल हेवन के साथ सोल कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है और वो तुमसे रिवेंज के लिए प्लान कर रहा है और मैं मेरा बचा हुआ सोल पावर यूज करके यहाँ पे टेलीपोर्ट हो चुका हूँ तुम्हें, ताकि मैं तुम्हें बता सकूँ कि तुम यहाँ से भाग जाओ। सियाजी की ये बातें सुनने के बाद हम जियांग को देखते हैं जो सियाजी के पास आता है और उसको हमने जमीन से उठाते हुए कह रहा था कि वैसे तुम मुझे मदद क्यों कर रहे हो और वैसे तुम्हारा जो सोल ऑरा है वो गायब कैसे हो रहा है। सियाजी कह रहा था कि मुझे अकेला छोड़ दो और तुम यहाँ से जल्दी से निकल जाओ, मैंने याहन को ट्रेन किया था, ये मेरी गलती थी। और तभी अचानक हमें देखा था कि वहीं पे याहन आ जाता है और फिर वो चिल्लाते हुए कह रहा था कि यहाँ से निकलने के लिए सोचना भी मत, जियांग हम फिर से मिल चुके हैं, यहाँ तक कि ब्लड प्रिंस तुझे पहले से ही बता दे फिर भी तू यहाँ से भाग नहीं सकता। वहीं पे हमें दिखाया था कि याहन के साइड पे रहे हमें एविल हेवन को, जो याहन को कह रहा था कि बिल्कुल भी हेजिटेट मत करना, मैंने तुम्हें जो मैजिक पावर दिया है उसे डायरेक्टली यूज करो और उसे मार दो। और याहन को यहाँ पे देख के जियांग कह रहा था कि याहन क्या तू पागल हो गया है। और वहीं पे हमें हिप्पो को दिखाया था जो कह रहा था कि याहन तो अभी हमारे डिमन सेट के मेंबर है, है ना। वहीं पे हम स्पीड लेडी को सियाजी को देखते हैं जो कह रहा होता है कि तो वो फाइनली यहाँ पे आ ही चुका है। वहीं पे दूसरी तरफ हमें याहन को दिखाता है जो अपना मैजिक पावर को यूज़ करता है और आसमान लाल हो जाता है, लाल कलर का बिजली गिर रहा है। फिर यारन कह रहा होता है कि आज हेवनली दाओ और चोंगतान होली बॉडी का फ्यूजन पावर एक्सपीरियंस करने वाला है जियांग। उसके बाद ही हमें दिखाया जाता है कि यार के उस पावर की वजह से पूरा एरिया घने अंधेरा हो जाता है, लाल कलर का हो जाता है। उसके बाद ब्लड रेन होने लगता है। वहीं पे जितने सारे लोग थे वो सभी चिल्ला रहा होता है। उनमें से एक बंदा कह रहा था कि क्या ये तो ये रेन इतना ज़्यादा हॉट क्यों है, ये लवा के जैसा हॉट है, मैं मरने वाला हूँ। उनमें से दूसरा बंदा कह रहा था कि मैं मरना नहीं चाहता, मुझे कोई बचाओ। वहीं पे दूसरी तरफ हमें दिखाया था कि जियांग को जो अपना एक स्पेल कास्ट कर लिया होता है जिसकी वजह से उसके सर के ऊपर कोई भी ब्लड रेन नहीं गिर रहा होता है। और तभी दिखाया जाता है कि उसके साइड पर रहा है सियाजी को जिसका सोल गायब होने लगता है। और ये देखने के बाद जियांग मनी मन में क्या रहा था कि इसका सोल तो गायब हो रहा है, क्या वो मरने वाला है? ऐसा हो सकता है कि अगर वो मेरे बॉडी के टच पे रहता है तो वो थोड़ा सर्वाइव कर सकता है। उसके बाद जियांग स्पीड लेडी सियाजी को जमीन पे लेटा देता है और फिर वो कह रहा था कि तुम मरना डिजर्व नहीं करते, मैं तुम्हें मदद करूंगा और बाकी तुम्हारे फेट के ऊपर डिपेंड करता है कि तुम सर्वाइव कर पाओगे या नहीं। उसके बाद जियांग अपना एक स्पेल कास्ट करता है, स्पेल कास्ट कंप्लीट हो जाता है। फिर वो याहन की तरफ आगे बढ़ते हुए कह रहा होता है कि अब तेरे साथ स्कोर सेटल करने का समय आ चुका है।
यारन तू एक स्लेव है थर्ड सरनेम के।
वहीं पे दूसरी तरफ हमें दिखाया था कि यारन को जब अपने पास से स्पीयर निकल लिया होता है और फिर वो जियांग के ऊपर अटैक करती है, कह रहा था कि इस आसमान में तेरा कोई जगह नहीं है, दफा हो जाए। और वहीं पे हमें जियांग को दिखाया था जो सिस्टम का दिया हुआ नया रिवॉर्ड हेवन एंड हैंड की वजह से यारन के उस अटैक को रोकता है।
यहाँ से।
वहीं पे यारन कह रहा होता है कि स्पिरिचुअल पावर को हैंड में बदल रहा है, ये मैं भी कर सकता हूँ। और वहीं पे हमें दिखाया था कि यारन के साइड पर रहे एविल हेवन को जो कह रहा था कि
दूसरे को वैसे ही ट्रीट करो जैसे तुम्हें ट्रीट करता है।
उसके बाद हमें दिखाया था कि यारन को जो अपने स्पिरिचुअल पावर की मदद से एक हैंड बना लिया था और वो जियांग के ऊपर अटैक करता है। और फिर हमें दिखाया था कि यारन का जो हैंड रहता है वो जियांग के हैंड से बहुत ही ज़्यादा पावरफुल और बड़ा रहता है। और फिर हमें दिखाया था कि दोनों का हैंड एक दूसरे से टकराता है और बहुत ही पावरफुल वेव क्रिएट होता है। उसके बाद ही हमें दिखाया जाता है कि जियांग का जो स्पिरिचुअल हैंड रहता है वो टूट के बिखर जाता है और वहीं पे जियांग नीचे गिर रहा होता है। और फिर वो मनी मन में कह रहा था कि डैम it, मेरा जो स्पिरिचुअल हैंड था वो टूट चुका है। ये इनकारनेशन ऑफ हेवनली था, उसके साथ साथ यहाँ इनका पावर दोनों कॉम्बिनेशन के साथ ग्रेट पावर तैयार हो रहा है। वो दोनों एक साथ मिलकर मेरे साथ फाइट कर रहा है, ये तो चीटिंग है। नहीं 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 जियांग, ये चीटिंग नहीं है, सबसे बड़ा चीटर तो तू है क्योंकि तेरे पास सिस्टम है। वहीं पे हमें दूसरी तरफ याहन को दिखाया जाता है जो जियांग की तरफ आगे बढ़ रहा होता है और फिर वो कहता है कि जियांग अब तो कुछ भी नहीं है, एक चिट्टी के बराबर कुछ भी नहीं। तभी अचानक से जियांग के सिस्टम से नोटिफिकेशन आता है, वार्निंग वार्निंग, डिटेक्ट किया गया कि होस्ट एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर का फेस कर रहा है।
होस्ट के सेफ्टी के लिए सिस्टम होस्ट को टेम्पररी स्किल प्रोवाइड कर रहा है।
ये स्किल एक फॉरबिडन स्किल है, ये स्किल एक्टिवेट होने के बाद ही होस्ट के शरीर का आधा ऑरा कंज्यूम कर लिया जाएगा। क्या ये आप एक्सेप्ट करना चाहते हैं?
और वहीं पे जियांग को दिखाया था सिस्टम का नोटिफिकेशन देने के बाद क्या रहा था कि मुझसे क्या पूछ रहे हो, क्या मेरे पास कोई और चॉइस है, जल्दी से स्किल को एक्टिवेट करो।
उसके बाद ही सिस्टम से नोटिफिकेशन आता है कि स्काई डिवोरिंग लॉन्च हो चुका है। उसके बाद हमें दिखाया था कि आसमान में एक बहुत बड़ा ब्लैक होल, और इतना बड़ा ब्लैक होल को देखने के बाद यान कह रहा था कि ये कैसे पॉसिबल हो सकता है, जियांग के पास इतना पावरफुल स्पेल कैसे हो सकता है।
वहीं पे एविल हेवन कह रहा था कि क्या मेरे पावर के बराबर यहाँ पे मेरा दुश्मन भी है।
हमें जियांग को दिखाया था जो उस ब्लैक होल को देख के कह रहे थे कि क्या ये स्काई डिवोरिंग तो लेजेंडरी ब्लैक होल है, है ना। उसके बाद ही हमें दिखाया था कि वो ब्लैक होल याहरन और एविल हेवन को अपने तरफ खींचने लगता है। उसके बाद ही हम देखते हैं कि याहरन और वो एविल हेवन वो ब्लैक होल के अंदर जाने लगता है। भाई भाई याहरन कह रहा था कि तुम्हें एक इनकारनेशन ऑफ हेवन हो ना, जियांग का स्पेल तुम्हें कैसे हरा सकता है। वहीं पे एविल हेवन कह रहा था कि पैनिक बिल्कुल भी मत होना, मैं कुछ चीज़ को लेकर काम कर रहा हूँ।
और वहीं पे दूसरी तरफ हमें जियांग को दिखाया था
जो अपना स्पिरिचुअल हैंड की मदद से उन दोनों के ऊपर अटैक करते हुए कह रहा था कि चलो मैं तुम्हें मदद करता हूँ ब्लैक होल के अंदर जाने के लिए। पर तभी हमें दिखाया था कि एविल हेवन को जो बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो गया होता है और फिर वो क्या रहता है, क्या तुम लोग मेरे साथ मजाक कर रहे हो, मैं इंकारनेशन ऑफ हेवन हूँ, तुम जैसे एक वेस्टी वर्ल्ड में तुम लोग मेरे से स्ट्रॉन्ग कैसे हो सकते हो। उसके बाद हमें दिखाया था कि एविल हेवन को जो पोर्टल ओपन करते हुए कह रहा था कि आज मैं प्रिपेयर होकर नहीं आया था, पर नेक्स्ट टाइम जब मैं तुमसे मिलूंगा मैं कसम कहता हूँ मैं ये ह्यूमिलिएशन याद रखूंगा, मैं हज़ार गुना वापस करूंगा। उसके बाद हम देखते हैं कि वो दोनों पोर्टल के वहाँ से गायब हो जाता है। तो हमें जियांग को दिखाया था जो कह रहा था कि वाह ये लोग भागने में बहुत अच्छा है। तभी अचानक से हमें जियांग को दिखाया था जो वहाँ से भागने लगता है और फिर वो कह रहा था कि ये ब्लड रेन के बाद भी बहुत सारे लोग सर्वाइव कर पाए होंगे, उसे हमें बचाना होगा। फिर सीन शिफ्ट होता है, हमें दिखाया था कि बहुत सारे लड़कियों को जो अभी भी जिंदा रहता है और वो सब एक साथ कह रहा था क्या हम सब अभी मरने वाले। वहीं पे बहुत सारे लोगों को दिखे थे जिसके पिछवाड़ों पे लाल कलर का आग लगा हुआ होता है, वो सभी चिल्ला रहा होता है बचाओ बचाओ करके।
तभी अचानक से हमें दिखाया था कि वहीं पे जितने सारे लड़कियां थे उस सभी के सामने जियांग आ जाता है और फिर वो कह रहा था कि अभी बहुत ज़्यादा लेट हो चुका है, तुम सभी मेरे स्वाड के ऊपर चढ़ जाओ। और उसके बाद हमें दिखाया था कि जितने सारे लड़कियां थे वो जियांग के आसपास चढ़ गया होता है। यार सीन जबरदस्त है। तभी अचानक से हमें दिखाया था कि दोनों बंदे को जो जियांग के स्वाड पे चढ़ने लगता है, उनमें से एक बंदा कह रहा था कि मेरे प्यारे ब्रदर प्लीज़ आपके साथ हमें लेके चलिए। उनमें से दूसरा बंदा कह रहा था कि ब्रदर प्लीज़ हमें एक्सेप्ट कर लीजिए, हम भी बहुत ज़्यादा क्यूट है।
जियांग को दिखाया जाता है जो एक मौका मारता है उन दोनों को वहीं से भगा देता है और फिर वो कहता है कि निकल यहाँ से। उसके बाद हमें दिखाया था कि जो जियांग को अपने स्वाड पे चढ़ के जा रहा होता है, तभी अचानक से हम देखते हैं कि चेन सागी को जो जियांग को रोकते हुए कह रहा था कि यंग मास्टर मैं वापस आ चुका हूँ। उसके बाद हमें दिखाया था कि जियांग को जो नीचे उतर आता है और फिर वो चेन सागी कह रहा था कि
सभी लड़कियां ब्लैक मार्केट पर ट्रेड के लिए था, मैंने सभी को रेस्क्यू किया। और वह पे चेन सागी कह रहा था कि ओ अच्छा।
फिर चेन सागी कह रहा था कि वैसे आते समय मैंने दाओ सेट के लोगों से मिला, वो सभी हमारे लिए इंतजार नहीं कर पा रहा था, तो वो सभी दाइजोंग और दाजों के साथ टीम बना के टेन थाउजेंड डीमन कैप के ऊपर अटैक करने के लिए आगे बढ़ रहा है।
जियांग कह रहा था चेन सागी को कि ये सब लड़कियों को मैं तुम्हारे ऊपर छोड़ देता हूँ, तुम ये सभी लड़कियों को सेफ जगह पे लेके जाओ। ये सुनने के बाद चेन सागी कह रही थी कि हे, हे, हे यंग मास्टर तुम हमेशा मुझे ये सब काम करने के लिए क्यों देते हो।
वहीं पे हम जियांग को देखते हैं जो चेन सागी के करीब आ जाता है और फिर वो कह रहा था कि ये जो टास्क है ना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये टास्क को मैं तुम्हें करने के लिए दे रहा हूँ क्योंकि मैं तुम्हें ट्रस्ट करता हूँ। और वहीं पे चेन सागी कह रहा था कि यंग मास्टर।
तो बाद ही हमें दिखाया था कि चेन सागी को जो बहुत ही ज़्यादा खुश हो गया होता है और वो अपना खुशी खुशी काम कर रहा होता है और फिर वो सभी लड़कियों को कह रहा था कि मुझे फॉलो करो। सीन शिफ्ट होता है, हमें टेन थाउजेंड डेविल केव को दिखाते हैं और वहीं पे हमें दिखाया था कि सामने एक घर रहता है जो एक फॉर्मेशन बना रहता है और हमें बहुत सारे लोगों को दिखाया जाता है जो उस फॉर्मेशन के ऊपर अटैक कर रहा होता है पर कोई भी इफेक्ट नहीं हो रहा होता है। उसके बाद हमें दिखाया था कि उस फॉर्मेशन के ऊपर अटैक करने वाला कोई और नहीं, दाओ सेट के सारे मेंबर होता है और वहीं पे रहता है लियोन, प्रिंसेस, बीस्ट बाजी और लिटिल ड्रैगन। वहीं पे प्रिंसेस कह रहा था कि अगर ये फॉर्मेशन नहीं होता ना तो मैं इस सभी को कब उखाड़ देता। वहीं पे लियोन कह रहा था कि मुझे पता नहीं सीनियर ब्रदर कब यहाँ पे आएगा।
अचानक से हमें दिखाया जाता है कि उस फॉर्मेशन के ऊपर आसमान अंधेरा हो जाता है और बिजलियां करने लगता है और ये देखने के बाद हमें दिखाया था कि उस फॉर्मेशन के अंदर जितने सारे डीमन रहते हैं उनमें से एक बंदा कह रहा था कि अभी क्या हो रहा है, आसमान इतना अंधेरा कैसे हो गया। तभी अचानक से हमें दिखा था कि बहुत ही पावरफुल गोल्डन कलर का बिजलियाँ उस फॉर्मेशन के ऊपर गिरता है, जिसकी वजह से वो फॉर्मेशन टूट जाता है और वहीं पे जितना सारा डीमन था वहीं पे घायल हो जाता है, वो सभी चिल्लाने लगता है।
इतना पावरफुल गोल्डन कलर का मैजिक को देखने के बाद लियोन कह रहा होता है कि इस लेवल का मैजिक एक सिर्फ एक इंसान ही मास्टर कर सकता है, वो है मेरे सीनियर ब्रदर। और वहीं पे तभी अचानक से हमें दिखाया था कि प्रिंसेस को जो आसमान की तरफ इशारा करते हुए कह रहा था कि अरे आसमान की तरफ देखो, क्या वो सीनियर ब्रदर
हमें दिखाया था कि आसमान में कोई और नहीं जियांग रहता है और फिर वो थोड़ा नीचे उतर आता है। फिर वो कह रहा था कि जूनियर सिस्टर क्या तुम सभी सही हो, और वही वो सभी कह रहा था कि बिग ब्रदर तो हम फाइनली आ ही चुके
दिखाया था कि जियांग नीचे उतरा था। उसके बाद लियोन और प्रिंसेस यानी दोनों जूनियर सिस्टर जियांग के पास आता है, गले लग जाता है। वहीं पे लियोन कह रहा था कि सीनियर ब्रदर मैं आपको बहुत ज़्यादा मिस किया, सीनियर ब्रदर सच में ऑसम है। और वहीं पे प्रिंसेस कह रहा था कि बिग ब्रदर आप ऑसम हो।
यार जियांग के चारों तरफ लड़कियां ही लड़कियां, मतलब जहां तक नजर जाए वही लड़कियां लड़कियां। तभी अचानक समय दिखाया था कि जियांग के सिस्टम से डिंग करते हैं नोटिफिकेशन आता है, होस्ट को नया टास्क ट्रिगर हुआ है। टास्क ये है कि आपको टेन थाउजेंड डीमन केव के अंदर अकेला एंटर करना है और आपको which rain को जिंदा पकड़ना है। सक्सेसफुल रिवॉर्ड सिक्सटी माना पॉइंट और आप किसी भी दो इंसान के साथ फोर्सफुली सोल कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं। और फिर हमें जियांग को दिखाया जाता है जो सिस्टम का ये नोटिफिकेशन देखने के बाद उसके जूनियर सिस्टर को कह रहा होता है कि
रोड अभी ओपन हो चुका है और टेन थाउजेंड डीमन केव के ऊपर अटैक करने के लिए टीम तैयार कर लो और टेन थाउजेंड डीमन केव के अंदर ऑब्जर्व करने के लिए मैं अकेला एंटर करूंगा। ये बातें सुनने के बाद लियन कह रहा था कि अगर ऐसी बात है तो सीनियर ब्रदर आप जरूर केयरफुल रहना। सीन शिफ्ट होता है, हमें टेन थाउजेंड डीमन केव को दिखाते हैं और वही भी हमें दिखाया था कि केव के अंदर एक बहुत ही सुंदर सा रूम रहता है। तभी अचानक से हमें दिखाया था कि उस जमीन पे अंडरग्राउंड डोर ओपन करते हुए कोई आ रहा है। हमें दिखाया था कि वो इंसान कोई और नहीं जियांग होता है।
फिर होता है।
और फिर वो मनी मन में कह रहा था कि किस्मत से मास्टर यूनियन ने मुझे ये एस्केप टेक्निक सिखाया था, इस टेक्निक की मदद से मैं किसी भी जगह पे छुपके से जा सकता हूँ।
और
और वैसे देख के लग रहा है कि ये जगह बेडरूम है। तभी अचानक से जियांग का नजर एक बॉक्स के ऊपर जाता है और ये देखने के बाद मनी मन में कह रहा था कि हाँ हाँ तो ये डीमन सेट का सीक्रेट ट्रेजर है, अब ये मेरा होने वाला है। पर जब जियांग उस बॉक्स को ओपन करके देखता है तो वो थोड़ा शौक हो गया था और वो शर्माने लगता है और वो कह रहा था कि बेलीवेंट, और इस हिसाब से तो पता है ये क्या है, चाइना पे एंशिएंट टाइम पे लड़कियों के अंतरंग कपड़े। तभी अचानक से हमें दिखा जाता है कि दरवाजा ओपन करते हुए उस रूम के अंदर कोई आने लगता है और फिर हमें दिखा है कि वो इंसान कोई और नहीं रेन होता है। और वो जियांग को यहाँ पे देख के कह रहा था कि जियांग, और यहाँ पे रेन को यहाँ पे देख के जियांग कह रहा था कि रेन, जियांग के हाथ पे खुद के कपड़े देखने के बाद रेन कह रहा था कि जियांग तो सच में मेरे अंडरवेयर चोरी करने के लिए यहाँ पे आए थे। जियांग को दिखाया था जो रेन की ये बातें सुनने के बाद कह रहा था कि नहीं मैं एक जेंटलमैन हूँ, मैं इस तरह के काम कैसे कर सकता हूँ और ये जो है मैं वो एक्सीडेंटली उठा लिया हूँ। मैं रेन को दिखाया था जो जियांग के ऊपर अटैक करने के लिए आगे बढ़ रहा होता है और फिर वो कह रहा था कि तुम एक स्कमबग हो, तुम्हें सिर्फ लोगों के पीछे डांटे ट्रिक करना आता है, तुमने मेरे छुपके से मेरे अंडरवेयर चोरी कर लिया है, तुम मरना डिजर्व करते हो। और वह पे जियांग करते कि हे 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 मुझे विलेन मत बनाओ, मैं इस तरह के इंसान नहीं हूँ। पर मैं जियांग को दिखाया था जो रेन के पैर को आसानी से पकड़ लिया होता है और फिर वो कह रहा था कि क्या तुम मेरे साथ खेलना चाहते हो, क्या तुम्हें नहीं पता मेरे पास सुप्रीम होली बॉडी है, मेरा बॉडी कितना ज़्यादा पावरफुल है, पर तुम्हारा ये पैर जो मुझे दिए हो मुझे बहुत ही अच्छा महसूस हो रहा है। और ये सुनने के बाद रेन कह रहा है कि तुम परवर्ट करके मुझे जाने दो। पर हम जियांग को देखते हैं जो रेन को पकड़ता है और वो बिस्तर पे फेंक देता है और फिर वो जियांग कह रहा था कि मेरे दिल में कोई भी कलर नहीं है, पर अगर फिर भी तुम इस तरह से देखना चाहते हो मैं तुम्हें दिखाता हूँ। ये बातें सुनने के बाद रेन को थोड़ा घबराहट होने लगता है और फिर वो कह रहा था कि तुम मेरे साथ क्या करना चाहते हो। जियांग को दिखाता है जो एक स्पेल कास्ट करता है जिसकी वजह से रेन के शरीर पे पर्पल कलर का ऑरा घूमने लगता है और वहीं पे जियांग कह रहा होता है कि रेन बताओ, गेस करो मैं क्या करने वाला हूँ तुम्हारे साथ। रेन कह रहा था कि अगर तुम मेरे साथ कुछ भी करते हो मैं तुम्हें आसानी से जाने नहीं दूंगा। और वहीं पे रेन मनी मन में कह रहा था कि ये किस तरह का स्पेल है, मेरा शरीर अचानक से कमजोर होने लगा है। और गाइस यहीं पे आज का एपिसोड खत्म हो जाता है। वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो अगर अच्छा लग रहा है या फिर सीरीज अगर अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना आगे का एपिसोड पाने के लिए। और आज के लिए बस इतना ही, मिलता है नेक्स्ट एपिसोड पे, तब तक के लिए बाय बाय।